दोस्तों अब सबका फेबरेट टीवी शो अनुपमा और इस टीवी शो को लेकरें बड़ी खबर आपको बताने जा रहे हैं टीवी एक्टर पारस करनावत को जहां पर मेकर्स ने इमिजेट इफेक्ट शो से बाहर का रास्ता दिखा दिया वहीं उनकी जगा एक नई आक्टर ने ले ली है सागर पारिक जो कि समर शाह के रोल को प्ले करेंगी उनकी एंट्री हो चुकी है अनुपमा टीवी शो में और उनका खुले दिल से सौगत किया है और खुद सागर पारिक ने सोशल मीडिया पर एक फोटो को भी पोस्ट किया है और उसमें गौरव खन्ना के साथ है वो और इसे की साथ आपको बताते हैं कि सोर्सिस ने भी बड़ा खुला सा किया है उन्होंने रिवील किया है कि आगे की कहानी क्या होने वाली है अब कमी एपिसोड में आप सब क्या देखने वाले हैं वो ये देखेंगे कि अब सागर पारिक यानि की समर और अनुपमा जिनको एक साथ दिखाया जाएगा और समर जो कि अपनी मा का साहरा बनता हुआ नजर आएगा और इनका जो रिलेशन है काफी गहरा दिखाया जाएगा क्योंकि अभी जो ट्रैक आप सब ने देखा जिसमें अनुपमा को घर में काफी बेज़ती जहिलनी पड़ती है इसे के साथ टीवे अक्टर पारस कलनावत ने भी ये बड़ा खुलासा किया था कि उनके साथ भेदभाव किया जाता था उनके जो स्क्रीन पे उनको जादा नहीं दिखाये जाता था, बैक्ग्राउंड पे उनको रखा जाता था, उनके जादा डायलॉग्स नहीं बुलवाये जाते थे, सो ये एक बड़ा खुलासा किया था बारस कलनावत में, वैल आप सब क्या करशा आते हैं, अपकरमी ट्रैक के लिए हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बढ़ाएं, चैनल उकर सब्सक्राइब कर लें, ऐसी अप्डेट्स के लिए